नमस्कार दोस्तों, welcome to World Affairs. मैं हूं Prashant Dhawan. Now moon base, moon पर एक परमानेंट फैसिलिटी जहां पर ह्यूमन बींग्स रह सकते हैं, वहां पर डॉक कर सकते हैं, वापस आ सकते हैं धरती पर। ये एक ऐसा लगता है एक आइडिया कोई साइंस फिक्शन मूवी का हो, मगर आप जान के हैरान होंगे कि बहुत ही लंबे समय से साइंटिस्ट मानते थे कि ये कोई ज़रा मुश्किल काम है नहीं। एक परमानेंट बेस moon पर काफ़ी हद तक पॉसिबल है और नासा ने तो एक्चुअली 1959 में, जी हाँ 59 में एक प्रोजेक्ट भी स्टार्ट किया था प्रोजेक्ट होराइजन के नाम से। इस पर किताब भी है प्रोजेक्ट होराइजन वॉल्यूम्स। इसमें बताया कि यूएस मिलिट्री का प्लान था कि एक पूरा किला बनाएंगे moon पर। बाद में because of budget constraints ये लोग कर नहीं पाए, मगर आज आप अगर देखो तो नासा फिर से कह रहा है कि बहुत ही जल्द ये बनाएंगे एक परमानेंट बेस moon पर आर्टेमिस मिशन के अंडर। और इस बीच एक मेजर डेवलपमेंट यहाँ पर यह हुई है कि Russia और China ने ऑफिशियली एक एग्रीमेंट साइन किया है जिसमें दोनों कंट्रीज ने यह कहा है कि दोनों देश मिलकर बनाएंगे एक इंटरनेशनल Lunar बेस। और ये बहुत ही बड़ी News है, इसको इंटरनेशनली बहुत कवर किया जा रहा है। बाय the way यहाँ पे आप देख पाओगे ये Roscosmos Russia की जो Space एजेंसी है उसका होम पेज है, यहाँ पे लिखा है Russia China signed a memorandum on the creation of a lunar station. और द हिंदू, बीबीसी, दुनिया भर में आप अगर देखोगे इसको कवर किया जा रहा है। ये बहुत ही बड़ी डेवलपमेंट है और इसमें एक जियोपॉलिटिकल एस्पेक्ट भी आएगा, क्योंकि इस एग्रीमेंट में साफ-साफ ये भी लिखा है कि बहुत ही जल्द Russia और China बाकी कंट्रीज को भी इनवाइट करेगी कि ये भी पार्ट बन सकती हैं, ये भी पार्टिसिपेट कर सकती हैं इंटरनेशनल Lunar साइंस स्टेशन में। और इसमें पॉसिबिलिटी ये भी है कि ये कई countries, for example even you know Turkey, Pakistan, कई कंट्रीज को ये इनवाइट करे। इसका रीज़न क्या है ये मैं आपको बताऊंगा वीडियो में बाद में। सो अभी के लिए आपसे क्वेश्चन भी यहाँ पे पूछना बनता है। क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पर यह है कि मॉडर्न साइंस के हिसाब से आज के समय सोलर सिस्टम की हम एज क्या मानते हैं, हमारे हिसाब से सोलर सिस्टम कितना पुराना है। ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस। कमेंट सेक्शन में करो आंसर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के एंड में। और आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, whether it is SSC, UPSC, bank, state PCS courses, आप परचेज कर सकते हैं Unacademy का कोर्स जहां पे आपको मिलेगी live class. और ये जो ओरिजिनल प्राइस है ये पे मत कर देना, यूज करो यहाँ पर कोड PD10 और ये होगा कोर्स का price after the discount. So use the code PD10 and save money. Now सबसे पहले मैं यहाँ पे हाईलाइट करना चाहता हूँ कि China इस एग्रीमेंट को लेकर कितना एक्साइटेड है। जैसे ही एग्रीमेंट साइन हुआ बिटवीन Roscosmos और C N S A, C N S A मतलब China नेशनल Space एजेंसी, जिस तरीके से हमारा इसरो है, China का है सी एन एस ए। तो China में ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं एक खुशी की लहर दौड़ पड़ी। लगातार वहां पे बहुत सारे आर्टिकल्स लिखे गए कि China Russia मिलकर एक बेस बनाएंगे ऑन moon, क्योंकि China को अभी भी पता है कि टेक्नोलॉजी के मामले में, Space टेक्नोलॉजी के मामले में Russia आज भी एक मेजर पावर है और अगर Russia की कोऑपरेशन होगी तो बिल्कुल बहुत ही जल्द ये moon बेस ये बना लेंगे। और China में तो कई एनालिस्ट इसको ये मान रहे हैं कि ये हमारी एक जियोपॉलिटिकल जीत भी है, क्योंकि एक्चुअली यहाँ पर एक इशू क्या है, ये जो प्लान है moon बेस का, ये पहले डिस्कस किया जा रहा था बिटवीन Russia और यूएसए। Russia और यूएसए काफ़ी लंबे समय से बातचीत कर रहे थे कि दोनों कंट्रीज मिलकर एक बेस बनाएंगे, मगर यूएस बार बार इस प्रोजेक्ट को डिले करता गया। Russia ने अंत में ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं फ्रस्ट्रेशन में यूएस के साथ सारी बातचीत खत्म कर दी। यहाँ पे आप देखोगे 2020 का आर्टिकल है, top Russian officials dismiss NASA's moon plans considering lunar base with China instead. Russia ने 2020 में ही इंडिकेशन दे दी थी कि हम अब फ्रस्ट्रेट हो चुके हैं यूएस से, हम यूएस के साथ इस मिशन पे पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, we will partner with the People's Republic of China. और उसी टाइम से मुझे याद है कि ग्लोबल टाइम्स, जो China का सरकारी मीडिया है, उसने ये बोलना स्टार्ट कर दिया था कि ये एक अपॉर्चुनिटी है China के लिए, अगर हम यहाँ पे Russia को मना लेते हैं और दोनों कंट्री साइन कर लेती है एक पैक्ट, इससे China के Space प्रोग्राम को एक बहुत बड़ा बूस्ट मिलेगा। नाउ इतिहास में अगर हम देखें तो मैं कहूँगा China और Russia ने काफ़ी बार काम किया है Space मिशंस पर, कई बार सफलता मिली, कई बार बहुत ही बुरा एक्सपीरियंस भी हुआ। एक इसका उदाहरण आपके सामने है, नवंबर 2011 में China ने डेवलप किया अपना एक मार्स मिशन। जी हाँ, China का मार्स मिशन जिसका नाम था यिंग हुओ वन। China का प्लान ये था कि ये India को बीट करके पहले पहुंच जाएंगे मंगल ग्रह पर, और इन्होंने Russia को कहा कि जो इनका ये ऑर्बिटर है ये लॉन्च करे, और Russia इसको लॉन्च करने वाला था under Phobos Grunt mission. Russia से प्रॉब्लम ये हो गई कि लॉन्च था कंप्लीट फेलियर, जो China का यहाँ पर ऑर्बिटर था ये अंतरिक्ष में कहीं खो गया। और यहाँ पे आप देखोगे 2011 का आर्टिकल है, Russia मार्स प्रोब, जिसमें बेसिकली China का मेन ऑर्बिटर था, ये बिल्कुल खो चुका है, इट इज लॉस्ट. Russia ने उस वक्त इसका ब्लेम डाला Space रेडिएशन पर। और India के लिए अच्छी बात यहाँ पर यह थी कि जैसे ही Russia China फेल हुए, 2013 में हमने लॉन्च कर दिया मंगलयान और India ने China को बीट कर दिया मंगल ग्रह पर। तो ये एक फेलियर का इंसिडेंस आप अगर इग्नोर कर दो तो वैसे और बहुत सारे प्रोग्राम्स में Russia ने काफ़ी हेल्प करी है China की। जब China ने पहला चाइनीज़ नेशनल भेजा अंतरिक्ष में, उसमें Russia ने उनको काफ़ी ट्रेनिंग दी थी, काफ़ी बार उनको बताया कि हमारा क्या एक्सपीरियंस है, क्योंकि ऑफकोर्स जो फर्स्ट मैन थे इन Space यूरी गैगरिन, वो यूएसएसआर के थे, तो Russia को काफ़ी इसका एक्सपीरियंस है और इन्होंने China की हेल्प भी काफ़ी करी है इन द पास्ट. और आज के समय आप अगर एक बहुत ही न्यूट्रल तरीके से देखो तो दोनों कंट्रीज ने काफ़ी अच्छा निर्णय लिया है एक एग्रीमेंट साइन करके, क्योंकि यूएस का जो आर्टेमिस प्रोग्राम है ये तेजी से आगे बढ़ रहा है। यूएस ने कहा है कि 2024 में आपको अमेरिकन एस्ट्रोनॉट्स दिखेंगे moon के सरफेस पर, और उसके बाद ये एस्टैब्लिश कर देंगे आर्टेमिस बेस कैंप को। एक प्रॉपर बेस कैंप होगा moon के सरफेस पर जहां पे एस्ट्रोनॉट्स रह सकते हैं। ऑफ कोर्स हमेशा के लिए नहीं, कुछ टाइम के लिए रहेंगे, फिर वापस धरती पे भी आ सकते हैं। नासा इसको लेकर कंप्लीटली रेडी है और इन्होंने इसके लिए अकॉर्ड्स भी बना लिए हैं। अकॉर्ड्स का क्या मतलब है? नासा के जो आर्टेमिस अकॉर्ड्स हैं इनको कोई भी कंट्री साइन कर सकती है और ये भी पार्ट बन सकती है इस प्रोग्राम का। और कई देश हैं आज के समय, for example Australia, Canada, Japan, Luxembourg, Italy, UK, यूएई, इवन यूक्रेन, इन सब कंट्रीज ने इसको साइन ऑलरेडी कर लिया है। तो यहाँ पे आप सोच सकते हैं अगर यूएस, यूक्रेन, लक्समबर्ग, ऑस्ट्रेलिया ऐसे देशों को पार्टनर बना रहा है Space मिशन का जिनका कोई प्रॉपर Space प्रोग्राम है भी नहीं, तो कोई बड़ी बात नहीं है कि Russia और China भी यहाँ पर Pakistan, ईरान, टर्की, बाकी जो देश है इनको भी पार्ट बना सकते हैं इंटरनेशनल Lunar बेस का। ऑफ कोर्स यहाँ पे आप पूछ सकते हैं कि Pakistan जैसे देश का यहाँ पे क्या रोल होगा, वो वहाँ पे प्रेजेंट होंगे, एक मतलब एक एडिशनल कंट्री होती है, तो ये इसका कुछ एडवांटेज हो सकता है। तो बेसिकली इस पर भी जियोपॉलिटिक्स बहुत ही जल्दी स्टार्ट हो जाएगी। और देखना यहाँ पर यह होगा कि इवेंचुअली क्या भारत आर्टेमिस अकॉर्ड पे साइन करता है या फिर हम अपनी एक अलग राह बनाते हैं, हम कहेंगे कि ना हम Russia China के साथ हैं ना यूएस के साथ, हम लोग अलग ही एक इसरो का परमानेंट बेस बनाएंगे ऑन moon. मैं चाहूँगा इस पर्टिकुलर एस्पेक्ट पे, I am genuinely curious, मैं जानना चाहूँगा आप सबका ओपिनियन क्या है कि India को इवेंचुअली यहाँ पर क्या करना चाहिए, ये जो तीन रास्ते हैं इनमें से कौन सा चूज करना चाहिए India को, क्योंकि यहाँ पर हम बात कर रहे हैं वेल्थ की। moon पर पहुंचना, moon पर बेस बनाना, ये सिर्फ एक साइंस एक्सपेरिमेंट नहीं है। moon पर हमको पता है बहुत सारे मिनरल्स हैं, हीलियम थ्री का भंडार है moon पर, और हीलियम थ्री जो कंट्री वापस धरती पे लेके आएगा एनर्जी पर कंप्लीट कंट्रोल होगा उस कंट्री का। तो हीलियम थ्री की यहाँ पर रेस चल रही है। यूएस ने ऑलरेडी ये डिक्लेयर कर दिया है कि उनके हिसाब से Space एक ग्लोबल कॉमन नहीं है, मतलब कि ऐसा नहीं है कि अंतरिक्ष सबको बिलोंग करता है, जो देश जहां पर पहुंचा वो एरिया हो गया उस देश की प्रॉपर्टी। तो इसलिए यहाँ पर यही है कि जो सबसे पहले पहुंचेगा moon पर वो वहां पे क्लेम कर पाएगा उस लैंड को। नाउ चलिए वापस आते हैं अपने क्वेश्चन पे कि मॉडर्न साइंस के हिसाब से सोलर सिस्टम की एज क्या है। नाउ यहाँ पर सही उत्तर है option, option A, 4.5 billion years is the right answer. So ये है यहाँ पर अंत इस वीडियो का। और बाय the way यहाँ पे आप देख पाओगे नासा की एक्सप्लेनेशन भी है। And, uh, this right here is the end of the video. Thanks all of you for the birthday wishes, मैं जेन्युइनली अप्रिशिएट करता हूँ। Love all of you, thank you. This is the end of the video. God bless you all.